हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब लोग? आई होप आप लोग बहुत अच्छे होंगे। आज से दो साल पहले मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने बताया था कि टीचर की रिस्पेक्ट नहीं है। ठीक है, एक्चुअल में टीचर की रिस्पेक्ट नहीं है, क्योंकि होता क्या है कि जब तक बच्चा पढ़ता है तब तक तो पेरेंट्स भी टीचर से बोलते हैं कि सर आप बहुत अच्छा पढ़ाते हैं, सर आप ऐसे हैं, सर वैसे, बहुत कुछ करते हैं। लेकिन जैसे ही बच्चा निकल जाता है, आप खुद में सोच के देखो कितने टीचर्स को आप याद रखते हैं। ठीक है, तो क्या होता है कि सब चीज़ ऐसी चलती रहती है और मुझे कई बार बहुत मतलब बेकार सा भी लगता है कि जब तक बच्चा पढ़ता है तब तक तो पेरेंट्स भी बहुत बोलेंगे कि आप ऐसा हो, जैसे ही वो निकलता है ना तो पेरेंट्स कभी याद रखते हैं। ठीक है, और सबसे बड़ी बुरी बात ये है, चलो ठीक है याद रखना ठीक है, लेकिन मेन जो मुद्दा है मतलब ये है कि बच्चों से कभी पूछ लो कि बनना क्या चाहते हो, वो कभी नहीं बोलता है टीचर बनना है। तो ये आज से दो साल पहले वीडियो मैंने बताया था, उसमें ये बोला था मैं चाहता हूँ कि ऐसा कुछ हो जाए, चाहे मैं करूँ चाहे कोई और करे, चाहे मेरे थ्रू हो, लेकिन ऐसा कुछ हो जिससे बच्चे कह पाएँ कि मुझे टीचर बनना है। क्योंकि हमें सबको टीचर अच्छा चाहिए, हम सबको चाहिए। हम देखेंगे बेस्ट कोचिंग कौन सी, स्कूल कौन सा, सब कुछ, लेकिन कभी स्टूडेंट नहीं सोचता। इसका बहुत बड़ा रीज़न है, इसका बहुत बड़ा रीज़न है, कहीं ना कहीं पैसा इसके पीछे है, इसका लॉजिक है कहीं ना कहीं पैसे से। अब इस चीज़ को, सच्चाई को हम मानेंगे नहीं, वो एक अलग बात है। अगर एक बताओ, अगर वास्तव में इंजीनियर बहुत अच्छे होते लोगों की नज़र में, तो फिर तो आज भी इंजीनियर बहुत अच्छे होते, लेकिन आज की डेट में क्या है, लोग इंजीनियर बनना पसंद नहीं करते हैं। बहुत से लोग, काफ़ी चेंज आया है। आज से हम बात करें नौ दस साल पहले तो लोग इतना इंजीनियर बनना चाहता था, जो देखो जो बीटेक कर रहा है, लेकिन आज की डेट में ये ग्राफ काफ़ी कम हो चुका है। आप अच्छे से जानते होंगे इस बात को, मेरी बात समझ रहे होंगे इस चीज़ का। इसका मतलब जो हमारे आसपास लोग हैं, ये सोसाइटी जो डिसाइड कर रही है इंजीनियर अच्छा है, सोसाइटी को किसी चीज़ से कोई मतलब नहीं है, ना उनको टीचर से कोई मतलब है, ना इंजीनियर से कोई मतलब है, उनको इससे मतलब है किस फील्ड में पैसा ज़्यादा है, सिंपल। अगर ऐसा ना होता तो आप बताओ, क्या आप इंजीनियर को हमेशा आज भी अच्छा नहीं बोलते? आप ये नहीं बोलते हाँ मैं अपने बेटा को इंजीनियर बनाना चाहते हो, लेकिन आज देखो, आज बहुत कम परसेंटेज में है जो लोग बोल रहे हैं कि इंजीनियर। आजकल क्या बोल रहे हैं, हाँ बनाना तो है, कंडीशन अप्लाई आईआईटी से या एनआईटी से, जो भी रीजन है कि ठीक है जो कॉलेज था उनमें अच्छी से पढ़ाई नहीं हो पाई, चलो ग्राफ नीचे गिरा, ठीक है, लेकिन कहीं ना कहीं पैसा फैक्टर है, क्योंकि बाकी कॉलेज में उनकी जॉब नहीं लगी। यहाँ पे किसी को कोई मतलब नहीं है, यहाँ पे बिल्कुल भी किसी को कोई मतलब नहीं है कि आप क्या कर रहे हो क्या नहीं कर रहे हो। मेन है कि किस फील्ड में ज़्यादा पैसा है, इस पे लोग सोचते हैं, इसी पे काम करते हैं। तो इसलिए मुझे ये दुख होता था कि टीचिंग लाइन कब ऐसी होगी जब जिसमें लोग कह पाएंगे कि तुम्हें इसमें जाना है। और आज वो दिन आ गया है, ये रिवोल्यूशन स्टार्ट हो चुका है। ये चाहे जिसको बोलूं, चाहे मैं यूट्यूब को बोलूं, चाहे ये नेट जो आ चुका है जियो को बोलूं, मैं किसी को भी बोलूं, इन सभी के लिए मैं बहुत थैंकफुल हूं कि आज हमारे इंडिया में नेट है। अगर एक गांव में कोई टीचर है, वो गांव में टीचर अपना वीडियो बना के यूट्यूब पर डाल सकता है और वो अपनी नॉलेज को शेयर कर सकता है।
पहले क्या था, वो गाँव में था तो गाँव में ही वो 10-15 बच्चों के साथ बैठा हुआ था, वो अपनी नॉलेज को एक्सप्लोर नहीं कर पा रहा था, जिसकी वजह से क्या था, बच्चों में क्या इमेज थी, अरे ठीक है कमाते होंगे 10-20 हज़ार रुपये क्या है, तो उसके अंदर कभी आता ही नहीं था कि यार मैं भी कुछ इसमें बड़ा कर सकता हूँ। लेकिन आज आप देख पा रहे हो जिसके पास नॉलेज है वो अच्छे से काम कर रहा है और कमा भी खूब रहा है। और ये एक अच्छा मैसेज है आज के बच्चों के लिए, वो भी फ्यूचर में ड्रीम कर सकते हैं कि यार मुझे ठीक है, मुझे इंजीनियर भी बनना है, डॉक्टर भी बनना है, लेकिन साथ साथ मेरे पास एक और चॉइस है कि मैं एक अच्छा टीचर बन सकता हूँ, लोगों की लाइफ बदल सकता हूँ। तो मुझे एक आज बहुत खुशी इस बात की है कि ये रिवोल्यूशन स्टार्ट हो चुका है, चाहे वो यूट्यूब के थ्रू हो, चाहे किसी प्लेटफॉर्म के थ्रू हो, लेकिन आज ये एक चीज़ आ चुकी है कि आप अच्छा कर सकते हैं। और टीचर को सबसे अच्छा फ़ायदा ये हुआ है कि टीचर अपने आप को एक्सप्लोर कर सकता है। जैसे मैं अपनी भी बात करूं तो कहीं ना कहीं मैं भी ये सोचता था कि यार मैं कुछ लिमिटेड बच्चों को पढ़ाता हूं तो मैं अपनी नॉलेज को एक्सप्लोर नहीं कर पा रहा हूँ, लेकिन मैंने भी कुछ काम किया है, मैं कर भी रहा हूँ और टीचर को मैं देख रहा हूँ कि कितना आगे निकल चुके हैं। और दूसरा कितना अच्छा प्लेटफॉर्म है जिससे कि वो अपनी नॉलेज को एक्सप्लोर कर पा रहे हैं। कोई बंदा दिल्ली में है तो वो बेंगलोर का बच्चा पढ़ सकता है, बेंगलोर का बच्चा यहाँ का, मतलब हर जगह का बच्चा पढ़ सकता है किसी भी एक टीचर से अगर वो पढ़ना चाहे तो। कितना अच्छा हो गया। तो इसके लिए बहुत सारे फैक्टर्स हुए हैं, लेकिन जो भी फैक्टर हैं बहुत अच्छे हुए हैं। और आने वाले दिनों में ज़रूर मैं कह पाऊँगा कि मेरे बच्चे बोल पाएंगे कि सर मैं भी टीचर बनना चाहता हूँ। और जिस दिन ऐसा हो जाएगा और मैं कहूँगा 100 बच्चों में 2 बच्चे भी बोल देंगे कि सर मुझे टीचर बनना है, तो मेरा ड्रीम पूरा हो जाएगा। और ये अब होगा, ये होगा, ये रेवोल्यूशन स्टार्ट हो चुका है और सोच, लोगों की सोच भी बदलेगी और लोग कहेंगे, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। मुझे जो अपनी बात रखनी थी, अपनी खुशी जो जाहिर करनी थी आपसे, वो मैंने कर दी है। आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। क्या जो मैंने बात रखी, क्या वो उनमें आपको सच्चाई नजर आती है कि ऐसा वास्तव में है? अगर ऐसा है तो जरूर लिखें। और कितने बच्चे टीचर बनना चाहते हैं ये जरूर मुझे बताएं कमेंट सेक्शन में, मुझे खुशी होगी इस बात की, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखें। लास्ट में मैं एक ही बात बोलूँगा कि आप सभी सफल हो। धन्यवाद।